Bismillahir Rehmanir Raheem. अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप सबके साथ फरेरी मूंग दाल की रेसिपी शेयर करूंगी, जो कि मेरी बहुत ही ज़्यादा फेवरेट है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसकी रेसिपी आप सबके साथ शेयर की जाए। इतनी आसान और इतनी लजीज रेसिपी है कि जब आप इस दाल को बनाएंगे तो आप भी इस दाल के फ़ैन हो जाएंगे और फिर इस दाल के आगे आपको चिकन मटन भी फेल लगेगा। एक बार बनाएंगे तो फिर आप वीक में एक बार तो ज़रूर बनाया करेंगे, क्योंकि ये बनती ही इतनी मज़े की है। तो चलिए क्विकली बनाना स्टार्ट करते हैं। पैन या फिर पतीली में आधा कप ऑयल ऐड करेंगे। जब ऑयल गर्म हो जाएगा तो इसमें एक मीडियम साइज़ की स्लाइस की हुई प्याज शामिल करेंगे। प्याज को लाइट गोल्डन कर लेना है, फुल ब्राउन नहीं करना है। प्याज फ्राई हो जाएगी तो अब इसमें कुछ खड़े मसाले शामिल करेंगे, जिसमें मैंने ली है साबुत काली मिर्च वन टीस्पून, बड़ी या फिर काली इलायची तीन अदद, एक दालचीनी स्टिक, सात से आठ लौंगे और वन टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा ये शामिल करेंगे। साथ ही इसमें वन टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे और थोड़ा सा पानी भी ऐड कर देंगे इसमें, ताकि मसाला जले नहीं। पिसी लाल मिर्च शामिल करेंगे इसमें वन टीस्पून और वन टीस्पून ये पे हस्बे ज़ायका नमक ऐड करके मसालों की बीस से पच्चीस सेकंड तक भुनाई करेंगे। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दें। मसाले की भुनाई करने के बाद अब इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर, जिसको पील करके रफली चॉप कर लिया है, ये शामिल कर देंगे। आधा कप पानी शामिल करेंगे, कवर करके इसको चार से पाँच मिनट तक पकाएंगे कि टमाटर जो हमने इसमें ऐड किए हैं वो गल जाएँ। हमारे यहाँ इस दाल को फरेरी दाल कहा जाता है। आपके घर में ये दाल बनती है या नहीं, और इस तरह से पकाए जाने वाली दाल को क्या कहा जाता है, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो देखिए यहाँ पर चार से छः मिनट के बाद टमाटर अच्छे से गल चुके हैं और मसाले का ऑयल भी ऊपर आ चुका है। तो अब इसमें सूखी या फिर कसूरी मेथी शामिल करेंगे। मार्केट की सूखी या फिर कसूरी मेथी लें तो आप इसको अच्छे से वॉश करके इसमें ऐड कीजिएगा। मैं अपने घर की वॉश की हुई ड्राई की हुई मेथी इसमें ऐड कर रही हूँ, तो डायरेक्टली इसको ऐड कर रही हूँ। इसके साथ ही इसमें चार से पाँच मीडियम साइज़ की हरी मिर्चें और तकरीबन फोर टेबल स्पून के बराबर कटी हुई अदरक ऐड करेंगे। अब इसमें टू टेबल स्पून के बराबर ही अदरक मैं शामिल कर रही हूँ, बाकी की अदरक बचा लेंगे, ये एंड में ऐड करेंगे। अब इसमें दाल शामिल करेंगे। तो यहाँ पर हाफ़ के जी मूंग दाल ली है मैंने। इसको दो से तीन पानी से वॉश करके सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए सोक करने के लिए रख दिया था मैंने। इससे ज़्यादा दाल को पानी में सोक करने के लिए मत रखिएगा, वरना दाल आपकी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी और दाल फरेरी नहीं बनेगी, बल्कि इसकी खिचड़ी बन जाएगी। मैं आप लोगों के साथ हाफ़ के जी मूंग की फरेरी दाल की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। आप लोग कम क्वांटिटी में बनाना चाहें तो इसी रेसिपी के तमाम इंग्रेडिएंट्स को हाफ़ कर लें। दाल शामिल करके एक कप के जितना पानी शामिल करेंगे। पानी का लेवल दाल के साथ साथ ही होना चाहिए। देखिए इधर दिखा भी रही हूँ मैं आपको। और इसी स्टेज पर आप दाल का नमक भी चेक कर लीजिएगा। अब दाल को कवर करके हाई फ्लेम पर इतनी देर तक पकाएंगे कि जो पानी हमने इसमें ऐड किया है वो ड्राई हो जाए। तो देखिए यहाँ पर दाल का पानी तकरीबन ड्राई हो चुका है। एक बार स्पून चलाकर दाल को मिक्स कर लेंगे।
बहुत ही जल्दी बनने वाली फरेरी दाल है ये। हम बॉयल्ड राइस के साथ जो दाल बनाते हैं, इस दाल को पकने में भी टाइम लगता है। ये दाल उस दाल से जल्दी बनने वाली है और टेस्ट में इतनी लाजवाब बनती है कि अगर आपने ये दाल कभी ना खाई हो तो इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। आप भी इस दाल के फ़ैन हो जाने वाले हैं। अच्छे से मिक्सिंग करने के बाद इसमें जो अदरक बचाई थी वो शामिल करेंगे। बस अब इसको कवर करके दम पे रखेंगे। दस्तरखान से कवर करके दाल को पाँच से सात मिनट के लिए दम पे रखेंगे। पतीली या पैन के नीचे रोटी वाला तवा या जो यूज़लेस तवा हो आपके पास, वो रख के आप दाल को दम पे रख दीजिएगा। पाँच से सात मिनट के बाद फ्लेम को ऑफ़ कर लेंगे। तो देखें यहाँ पर कितनी ज़बरदस्त माशाल्लाह हमारे बिल्कुल परफेक्ट फरारी दाल बन के रेडी हुई है। दाल का एक एक दाना खिला खिला और अलग अलग बिल्कुल परफेक्ट गली हुई है। ये देखिए। बस अब मोम की फरारी दाल को डिश आउट कर लेंगे। फरारी दाल को आप सैलेड, अचार या फिर फ्राई मिर्चों के साथ खाइएगा, सर्व कीजिएगा। इसका स्वाद इससे और भी बढ़ जाता है। झटपट सी मूंग की फरारी दाल को एक बार ज़रूर मेरी रेसिपी से बना के ट्राई कीजिएगा।
सबके लिए आलू मेथी पालक की रेसिपी लेके आई हूँ। हमारे घर में जो डिफरेंट स्टाइल की आलू मेथी पालक की सब्ज़ी बनती है, आज मैं इसी की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो आइए चलते हैं आलू मेथी पालक को बनाना स्टार्ट करते हैं। एक पतीले में आधा कप ऑयल ऐड करेंगे। साथ ही इसमें छः से सात साबित लाल मिर्च ऐड कर देंगे। इसको फ्राई कर लेना है तकरीबन एक मिनट तक। जब ये क्रिस्पी क्रंची सी फ्राई हो जाए तो इसको निकाल कर अलग रख लेना है। इसके बाद इसी ऑयल में वन टीस्पून साबुत ज़ीरा ऐड करेंगे। साथ ही आधा किलो मेथी शामिल करेंगे। इसी के साथ आधा किलो आलू इसमें ऐड करेंगे। तकरीबन एक बंच के करीब मैं इसमें पालक ऐड करूंगी। हल्दी पाउडर जाएगा इसमें हाफ टी स्पून, कुटी लाल मिर्च वन टेबल स्पून, नमक हस्ब जायका। अब इसको अच्छे से भून लेना है तकरीबन दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर। इसके बाद इसको कवर करके रख देंगे मीडियम फ्लेम पर। बस इसको इतनी देर तक कवर करके रखना है कि आलू गल जाएं। तकरीबन 10 से 15 मिनट में आलू गल जाएंगे। जितनी देर में आलू गलेंगे इतनी देर में लाल साबित मिर्च जो फ्राई करके निकाली थी इसको किसी भी हैमर या हावन दस्ते से इस तरह से क्रश कर लेना है। वैसे तो कुटी लाल मिर्च हमने इसमें ऐड की है, लेकिन साबित लाल मिर्च इस तरह से फ्राई करके डालने से एक तो इसका फ्लेवर बहुत मज़े का आएगा, दूसरा फ्राई और क्रश करके ऐड करने से इसकी खुशबू बहुत अच्छी आएगी। जब आलू गल जाएं तो इसमें तीन से चार मीडियम साइज़ के टमाटर ऐड करेंगे। साबित लाल मिर्च जो क्रश की थी वो ऐड कर देंगे इसमें। इमली का पल्प ऐड करेंगे इसमें टू टेबल स्पून के बराबर। साथ ही इसमें एक कप पानी ऐड करेंगे, उसको अच्छी तरह से भून लेंगे तकरीबन एक से दो मिनट तक। इसके बाद इसमें एक कप पानी और ऐड करेंगे और इसको कवर करके रख देंगे मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए, ताकि टमाटर जो हैं वो गल जाएं।
जब टमाटर गल जाएंगे तो इसमें दो से तीन बड़ी कटी हुई हरी मिर्चें शामिल करेंगे और इसको दम पे रख देंगे पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर। ये देखें कितनी मज़ेदार सी आलू मेथी पालक की सब्ज़ी रेडी हुई है। आपको मेरी आज की क्विक एंड इजी aloo methi palak की रेसिपी कैसी लगी, अपनी फीडबैक नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा।
बगैर प्याज, दही और टमाटर के भिंडियों की ऐसी नई यूनिक रेसिपी, मेरी आज की इस भिंडियों की रेसिपी वीडियो के बाद आप इस रेसिपी के फ़ैन हो जाने वाले हैं। आज मैं आप सबके लिए चटपटी झटपट यूनिक स्टाइल चटखारेदार कुरकुरी भिंडी फ्राई की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसको आप एक बार बनाएंगे तो गारंटी है कि आप इस कुरकुरी चटपटी भिंडी को वीक में दो बार तो ज़रूर ही बनाया करेंगे। तो चलिए फिर झटपट चटपटी चटखारेदार कुरकुरी भिंडी को बनाना स्टार्ट करते हैं। यूनिक स्टाइल भिंडी फ्राई बनाने के लिए भिंडियों को काटना कैसे है वो बता देती हूँ मैं आपको। भिंडी फ्राई बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक किलो बड़ी वाली भिंडियाँ ली हैं। भिंडियों को हमने लंबाई में काटना है, जिस तरह नॉर्मली हम भिंडियों को भुजिया बनाने के लिए काटते हैं इस तरह से नहीं काटना है। इस तरह सेंटर से भिंडी काटने से मसाला भिंडी में अच्छी तरह से कोट हो जाएगा। भिंडी को हमने क्रिस्पी और कुरकुरा बनाना है, तो इस तरह काटने से ही जल्दी से फ्राई भी हो जाएगी। कुरकुरी भिंडी फ्राई बनाने के लिए एक कढ़ाई ले लेंगे और कढ़ाई में एक कप ऑयल ऐड करेंगे। जब ऑयल गर्म हो जाएगा तो इसमें वन टीस्पून साबुत ज़ीरा ऐड करेंगे। साथ ही इसमें थोड़ा सा कड़ी पत्ता ऐड करेंगे। कड़ी पत्ते को मैं यहाँ पर डंडी समेत ऐड कर रही हूँ। कड़ी पत्ते को आप भगार में डालें या फिर सालन में, कड़ी पत्ते को आप डंडी समेत ही ऐड किया करें। इसके पत्तों से ज़्यादा इसके स्टिक में खुशबू होती है। इसके साथ ही इसमें कटी हुई भिंडियाँ शामिल कर देंगे। फ्लेम को मीडियम हाई रखेंगे। साथ ही साथ आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दें। भिंडियों को हमने जब तक फ्राई करना है जब तक कि भिंडियाँ क्रिस्पी और कुरकुरी ना हो जाएँ। भिंडियों को फ्राई होने में तकरीबन दस से बारह मिनट लगेंगे। ये कुरकुरी भिंडियाँ इतनी मज़ेदार चटपटी बन के रेडी होती हैं कि यकीन करें आप इसको रोटी से कम और स्पून से ज़्यादा खाना पसंद करेंगे। तो देखिए यहाँ पर छः से सात मिनट के बाद जब भिंडियों का कलर इस तरह से चेंज होने लगेगा तो इसमें छः से आठ बड़ी वाली हरी मिर्चें ऐड कर देंगे। हरी मिर्चों को भी मैंने भिंडियों की तरह से ही काट लिया था। हरी मिर्चों को भी भिंडियों के साथ ही फ्राई कर लेंगे। अब यहाँ पर ये भिंडियाँ हमारी तकरीबन फ्राई हो चुकी हैं। अब इस पॉइंट पर आप चाहें तो भिंडियों को फ्राई करके इसमें से निकाल लें, या फिर फ्राइंग के लिए जो हमने इसमें एक कप ऑयल ऐड किया था इसे निकाल कर अलग कर लें। ये देखें इस तरह से ये भिंडियों का सारा एक्स्ट्रा ऑयल हमने निकाल कर अलग कर लेना है। इस ऑयल को आप वेस्ट ना करें, इसको छान कर अलग रख लें। फिर किसी और फ्राइंग या फिर खाने में आप इस ऑयल को यूज़ कर सकते हैं। भिंडियों को फ्राई करने के लिए इसमें ज़्यादा ऑयल हमने ऐड किया था। कम ऑयल में भिंडियाँ फ्राई करते तो भिंडियाँ सौगी हो जाती, कुरकुरी नहीं बनती। अब यहाँ पर भिंडियों को आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक क्रिस्पी और कुरकुरा बना सकते हैं, यानी जितनी ज़्यादा कुरकुरी भिंडी आपने खानी हो इतना भिंडियों को फ्राई कर लें। भिंडियाँ हमारी दस से बारह मिनट में परफेक्टली फ्राई हो चुकी हैं। अब इसमें ऐड करेंगे टू टेबलस्पून इमली का पल्प, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर शामिल करेंगे। साथ ही इसमें वन टेबलस्पून कुटी लाल मिर्च ऐड करेंगे।
और फिर एंड में हस्ब ज़ायका नमक ऐड करके अच्छी तरह से मिक्स करके एक से दो मिनट तक पकाएंगे कि इमली और मिर्चों का कच्चापन निकल जाए। एक से दो मिनट के बाद फ्लेम को ऑफ कर देंगे और मज़ेदार सी झटपट चटपटी चटखारेदार कुरकुरी भिंडी को डिश आउट कर लेंगे। बिना प्याज टमाटर दही के यूनिक डिफरेंट स्टाइल भिंडी को मेरी रेसिपी से आप एक बार तो ज़रूर ही बनाइएगा। बिलीव मी, एक बार बनाने के बाद आप भी इस चटपटी चटखारेदार भिंडियों के फ़ैन हो जाने वाले हैं। मेरी आज की रेसिपी वीडियो आप सबको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।